नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 और देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, editorial और Idea page से जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, एक तो रहेगा वर्ल्ड बैंक की लेटेस्ट रिपोर्ट आई है जिसमें world grow world economic growth rate है वो डिक्लाइन कर रही है, उसके बारे में बताया। दूसरा हम देखने वाले हैं क्लाइमेट चेंज को लेकर के यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास हुआ है और उस रेजोल्यूशन में ये बात है कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है आईसीजे, ओके, वो अब से क्लाइमेट चेंज की जिस भी कंट्री पे कोई ऑब्लिगेशंस हैं, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर वो फुलफिल नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ में अपने ऑर्डर्स डिक्लेयर कर सकते हैं, जो कि बाइंडिंग नहीं होंगे, पर एक नैरेटिव तो क्रिएट हो सकता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आईसीजे का क्या रोल हो सकता है वो जानेंगे। तीसरा हम देखेंगे कि राजस्थान में जो डॉक्टर्स के द्वारा प्रोटेस्ट किया जा रहा है राइट टू हेल्थ बिल के अगेंस्ट में, तो उसके क्या मायने हैं वो जानेंगे। और लास्ट में एक नज़र डालेंगे हम कि अभी रिसेंट जो खालिस्तानी एलिमेंट्स ऑपरेट कर रहे हैं यूके में, जिनके द्वारा इंडियन मिशन, इंडियन एम्बेसी जो, इंडियन मिशन जो है, एम्बेसी नहीं बोलते हैं वैसे क्योंकि ब्रिटेन के अंडर में जो भी कॉलोनीज रही हुई हैं पास्ट में, वहाँ पर हाई कमिश्नर्स डिप्लॉय होते हैं, ठीक है। आप थोड़ा इसके बारे में जानना। पॉइंट हमारा ये है कि हमारी मिशन से हमारे झंडे को हटा करके और जो इशू क्रिएट किया गया था खालिस्तानी एलिमेंट्स के द्वारा, फिर पिछले कुछ दिनों पहले पाकिस्तानी जो एलिमेंट्स हैं उनके द्वारा भी कुछ इस तरीके की एक्टिविटीज़ की गई थी, तो यूके की गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कहीं ना कहीं यूके गवर्नमेंट प्रॉपरली फुलफिल नहीं कर रही है या फिर उसके अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है। तो ऐसे में वो एक आर्टिकल है, एक दो दो चार पॉइंट्स मतलब लाइनें हैं वो हम देख लेंगे। तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है लूजिंग स्टीम। देखो, रिपोर्ट अभी वर्ल्ड बैंक ने रिलीज की है और ये कहा कि भाई 2011 से 2021 के बीच में तो world grow world economic growth rate रही साढ़े तीन परसेंट और दो हज़ार मतलब 2011 से 2021 के बीच में तो रही 2.6 परसेंट, सॉरी, ठीक है, और 2001 से 2011 के बीच में रही साढ़े तीन परसेंट। तो बोले ये दो डिकेट्स थे ना, उनके कंपैरिजन में और डाउन जाने वाला है ये वाला डिकेट 2021 से 2031 के बीच का, ठीक है। तो ग्रोथ रेट ग्लोबल इकोनॉमी की बताई जा रही है 2.2 परसेंट। तो ये जो चीज़ है ना, ये कहीं ना कहीं शॉकिंग है, कारण कि एक तरफ तो इकोनॉमिकली वैसे क्राइसिस में जा रहे हैं और एक ये एक्सपेक्टेशन थी कि 2021 से 30 या 31 का जो डिकेड है वो कहीं ना कहीं एक प्रोग्रेसिव मैनर में इकोनॉमिकली प्रोग्रेस करवाएगा, ठीक है, क्योंकि कोविड के बाद में ये एक्सपेक्टेशन थी कि थोड़ा बहुत इकोनॉमी ट्रैक पे आएगी, पर जिस तरीके की सिचुएशन दिख रही है ना, वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है और ये वर्ल्ड बैंक ने अपने रिपोर्ट में बोल दिया है। और इसमें मेन दो लॉजिक बताए, पहला तो कोविड की वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रुकी थी और दूसरा यूक्रेन क्राइसिस। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उस पर इम्पैक्ट जाएगा। वर्ल्ड बैंक ग्रुप के जो प्रेसिडेंट है डेविड मालपास, उन्होंने साफ साफ कहा है कि रिजल्ट जो है वो इस तरीके से है कि सोचा तो ये था कि 2030 के इस दशक में बहुत कुछ अच्छा होगा, बट बोला हमारे पास में जो है उसमें भी कहीं ना कहीं हमें प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पर अगर देखा जाए तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ने अपनी तरफ से ये क्लियर बात कह दी है। अब पॉइंट ये है कि किन किन सेगमेंट्स में हमें कमी देखने को मिलेगी। सबसे पहला पॉइंट तो हाईलाइट किया गया है capital accumulation, that means investment जो होता है ना इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को राइज करने के लिए, नई कंपनीज का ओपन होना, नया पैसा आना मार्केट में, बोलो वो डाउन जाने वाला है। दूसरा लेबर फोर्स ग्रोथ है वो भी डाउन जा रही है। ठीक है, जिस तरीके से स्किल डेवलपमेंट की रिक्वायरमेंट है, जितना प्रोडक्टिविटी के साथ में लेबर फोर्स को काम करना चाहिए वो उसमें डिक्लाइन देखने को मिलेगा। एंड थर्ड वन कि टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी, जिसमें आप इकोनॉमिक ग्रोथ भी इंक्लूड कर सकते हो, जिसमें आप इनपुट कितना यूज़ कर रहे हो किसी भी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने में, ठीक है, तो इनपुट कॉस्टिंग है वो डाउन नहीं जा पा रही है और टेक्नोलॉजिकल चेंजेस भी लगातार हो रहे हैं, तो उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं प्रोडक्टिविटी उतनी एक्यूरेट नहीं आएगी, क्योंकि इनिशियल स्टेज में चलेगी टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो रही है तो एफिशिएंसी इतनी नहीं आ पाएगी, तो इसका भी असर यहाँ पे बताया जा रहा है। तो तीन फैक्टर हो गए, कैपिटल एक्यूमुलेशन, लेबर फोर्स और फैक्टर प्रोडक्टिविटी, तीनों में कहीं ना कहीं कमी देखने को मिलेगी ग्रोथ में। ठीक है, इस वजह से बता दिया कि ये कहीं ना कहीं 2030 का दशक है, इसमें इतनी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं रहेगी। 2001 से 2010 के बीच का जो डिकेड था, first decade of this century, उसमें देखो ग्रोथ हमारी 3% से ज़्यादा थी ग्लोबली अगर देखें, हमारी का मतलब ये हो गया। दूसरी तरफ उसी के कंपैरिजन में 2011 से 21 का जो डिकेड है वो निकला, उसमें 2.6% ग्रोथ रेट रही। इसका मतलब ग्रोथ रेट में डिक्लाइन तो पिछले दश, पिछले डिकेड से शुरू हो गई, पर ये जो करंट डिकेड है ना ये उससे भी डाउन जाने वाला है, ये है मेन बात। ठीक है, अब एक और चिंता की बात क्या आ रही है कि अभी रिसेंटली 3-4 बैंक्स हैं वो कोलैप्स कर गए, इंटरनेशनल बैंक्स। ठीक है, 2 या 3 बैंक तो यूएसए के कोलैप्स कर गए और एक स्विट्जरलैंड का कोलैप्स कर गया। तो एक तो बोले इसकी वजह से फाइनेंशियल रिसेशन में जाने के चांसेस हैं, ग्लोबल रिसेशन, मंदी के माहौल बने हुए हैं। ठीक है, और देखा जाए तो इमर्जिंग मार्केट्स और developing economies, E M D E S, that means वो इकोनॉमीज जो आज के टाइम पे प्रोग्रेस कर, करना चाह रही हैं, इंडिया जैसी इकोनॉमी की बात हो रही है यहाँ पे, है ना, डेवलपिंग इकोनॉमी की, तो बोले इनको बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि गरीबी ख़त्म करना, क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत ज़्यादा मतलब डैमेज होना, प्रॉपर्टी लॉसेस होना और डेवलपमेंट के जो टारगेट्स हैं वो अचीव करना, ये सारे के सारे बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं इंडिया स्पेसिफिक। तो देखो इंडिया के लिए तो ऐसा है कि वर्ल्ड की जो ये जो इमर्जिंग मार्केट और डेवलपिंग इकोनॉमीज है ना, उनमें अगर हम growth rate point of view से देखें तो इंडियन इकोनॉमी फास्टर मैनर में ग्रोथ करेगी। तो इंडिया के लिए तो ठीक है कि हम कह सकते हैं कि बढ़िया है, पर वही चीज़ है कि जो हम कहना चाहते हैं कि हाँ जी एक्सपोर्ट हम राइज करके फिर बाद में हम पैसे वाले बनेंगे या फिर हमारी ग्रोथ इंश्योर करेंगे, तो इंडिया एक्सपोर्ट किसको करेगा? उन कंट्रीज़ को करेगा ना जो मंदी में जाने के चांसेस दिख रहे हैं, है ना। तो वहाँ पे जब मंदी चल रही है तो डिमांड नहीं है, डिमांड नहीं है तो बेचोगे क्या? तो एक्सपोर्ट से तो हमें कुछ बेनिफिट मिलने वाला है नहीं, बच गया फिर लोकल हमारा डोमेस्टिक मार्केट, उसी के बेसिस पे जो भी एक्टिविटीज़ होनी है वो होती रहेगी। दूसरा पॉइंट आता है कि एनर्जी का हम बात करें, क्योंकि हम एनर्जी हंग्री या फिर एनर्जी डेफिशिएंट कंट्री हैं, तो एनर्जी की बात अगर आए, चाहे फिर आप इसमें क्रूड ऑयल ले लो या नेचुरल गैस की प्राइसेस की बात कर लो, दोनों के बारे में ये बताया गया कि मोर और लेस इंडिया के लिए मैनेजेबल रहेगा। तो चलो ये भी एक सिल्वर लाइन आ गई है। पर जो ग्लोबल टेंशन्स चल रही हैं, जियोपॉलिटिकल टेंशन्स अलग अलग एरिया में, चाहे चाइना के एग्रेशन की बात करो, चाहे रशिया के अटैक की बात कर लो, इसके अलावा ट्रेड पॉलिसी अनसर्टेनिटी बनी हुई है, ठीक है, कहीं पर अपनी इकोनॉमीज़ को क्लोज करने की कोशिशें कर रही हैं डिफरेंट इकोनॉमीज़, और कहीं पर अपने खुद के सेटलमेंट को ध्यान में रखते हुए नए एक्सपेरिमेंट्स, नई पॉलिसीज़ लाई जा रही हैं अलग अलग गवर्नमेंट्स के द्वारा, तो वो भी कहीं ना कहीं हमारे लिए चैलेंज क्रिएट कर देगी। जो हमने एम्बिशन बना रखी है कि हाँ इतने ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी इतने साल में हम बन जाएंगे, ठीक है, जैसे 2025 तक बोला हुआ है ना कि हाँ हम 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बन जाएंगे, तो उसमें एक्सपोर्ट का बहुत बड़ा रोल रहता है, बट एक्सपोर्ट इतना हो नहीं पाएगा, जो कि हमारे यहाँ पर क्लियर है ये बात। तो फिर सवाल आता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्या करना चाहिए। देखो हमारी खुद की प्रोडक्टिविटी को हमें बूस्ट करना है ना, हमें हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग पे ध्यान देना होगा, फिजिकल और social infrastructure, social infrastructure, health, education, ठीक है, बेसिक नीड से रिलेटेड जो भी एस्पेक्ट्स हैं उनको हमें प्रॉपर डेवलप करना होगा, जिससे कि गरीबी से हम हमारी जनता को निकाल सकें। और फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे रोड, रेलवे, एनर्जी सप्लाई, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर काम कर लो, ठीक है, तो इस तरीके से हमें इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना होगा। तो ये पॉइंट है भाई वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। अगला आर्टिकल है कोर्ट एंड क्लाइमेट। देखो अभी क्या हुआ, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक बिल पारित, एक रेजोल्यूशन पारित हुआ जिसमें ये बात कही गई कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डिफरेंट कंट्रीज़ की हैं, अगर वो कंट्रीज़ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रॉपरली फुलफिल नहीं करते हैं तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में केस को ले जाया जा सकता है, उनका उन कंट्रीज़ को सू किया जा सकता है और उनके खिलाफ में वहाँ से ऑर्डर डिक्लेयर कराए जा सकते हैं। तो इस बात को बिना कोई प्रॉब्लम के, ठीक है, पारित कर दिया गया है unanimously without any objection. Even USA ने भी सपोर्ट तो दिया है, पर ये कहा जा रहा है कि यूएसए बड़ा रिलेक्टेंट मैनर में सपोर्ट देने वाला कंट्री था, क्योंकि सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी यूएसए को पता उसी पे आने वाली है, ठीक है। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के इस रेजोल्यूशन के बेसिस पे अगर क्लाइमेट चेंज के मुद्दे को लेकर के कोई भी केस अगर पहुंच गया आईसीजे में, तो जहां तक है चांसेस ये डेवलप्ड इकोनॉमीज ही थ्रेट में आने वाली, इन्हीं पे सवाल सबसे ज़्यादा उठेगा, ठीक है। तो यूएसए थोड़ा रिलेक्टेंट था पर अल्टीमेटली यस कर दिया। तो इस तरीके से यूनानिमसली इस रेजोल्यूशन को पारित कर दिया गया है। और ये रेजोल्यूशन स्टार्ट किसने किया? पैसिफिक आइलैंड नेशन है वन्यूआतु, ठीक है। वन्यूआतु ने अपनी तरफ से ये प्रपोजल दिया था। पर एक चीज़ हमें ध्यान रखनी होगी, ये बाइंडिंग नहीं होगा, ये जस्ट एक ओपिनियन होगा या फिर एक जस्ट एक ऑर्डर डिक्री होगी, या फिर कहो जो अन नॉन बाइंडिंग मैनर में काम करेगा, पर कम से कम हाईलाइट तो होगा ना कि कौन कंट्री लापरवाही कर रहा है, एक मॉरल प्रेशर क्रिएट करने में ही हेल्प करेगा, ठीक है। आज आप देखो इंटरनेशनल कम्युनिटी में कितनी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है। मेनली तो ये जो वल्नरेबल कंट्रीज़ हैं, छोटे आइलैंड कंट्रीज़, जो कि क्लाइमेट चेंज की वजह से हो सकता है आने वाले समय में बहुत ज़्यादा अपनी टेरिटरी खो दे, क्योंकि पानी धीरे धीरे राइज होगा ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे तो ओशनिक लेवल, सी लेवल जो है वो राइज होगा, तो अपने आप वो डूब जाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा वल्नरेबल कंट्रीज़ हैं। तो इन स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ को जितना मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है वो, और जो डेवलपिंग इकोनॉमीज़ हैं, जैसे अभी रिसेंट पाकिस्तान में फ्लड्स आई, तो पाकिस्तान में कितना लॉस हुआ है, अभी तक भी रिकवर नहीं कर पा रहा है पाकिस्तान, और शायद कर भी नहीं पाएगा आने वाले कई सालों तक। तो ये एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है क्लाइमेट चेंज की वजह से। अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अकेला एक कंट्री खुद क्यों भुगते, जबकि पॉल्यूशन किसी दूसरे कंट्री ने किया, भुगत कोई और रहा है। तो इस वजह से इस तरीके रेजोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। दूसरा, United Nation Framework Convention on Climate Change U N F triple C की बात करें तो वहां पर भी देखो इस तरीके के सिस्टम पे ध्यान दिया जा रहा है कि कैसे भी बातें तो होती हैं ना। अब वो बात अलग है कि ये जो स्मॉल आइलैंड कंट्रीज हैं या वल्नरेबल कंट्रीज हैं वो इतना स्ट्रांगली अपनी बात नहीं रख पा रहे हैं, पर सच तो सच है, एक्सपोज तो होगा, तो वो ही पॉइंट है। तो एक मॉरल वेट डालना चाह रहे हैं कि भाई जो रिस्पॉन्सिबल कंट्रीज हैं वो बैकफुट पे ना जाएं, और बैकफुट पे अगर जाते हैं तो आईसीजे से फिर उनका नाम, नाम निकलवा दो कि हाँ जी इस कंट्री ने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की है। तो ये पॉइंट अपने आप में निकल जाता है। एक क्लाइमेट जस्टिस भी एक चीज़ होती है कि भाई कौन किसने क्राइम किया है क्लाइमेट चेंज को एग्जर्बेट करने में, बिगाड़ने में, सारे मामले में, ओके, तो उसी को उसके अकॉर्डिंग उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी देने की भी ज़रूरत है।
अब ये जो क्लाइमेट जस्टिस इंश्योर करने के लिए आईसीजे का जो रेजोल्यूशन है ना, इसके लिए पहले की कुछ लर्निंग्स हैं, उन्हीं पे ध्यान दिया है। जैसे कि United Nation Declaration of Human Rights, इसकी बात करें ना तो इसका भी मोर और लेस एक तरीके से आईसीजे का जो रोल है ऐसा ही है, जिसमें आईसीजे अपनी तरफ से बात को अनाउंस कर देता है कि हाँ जी इस कंट्री में इस तरीके से ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है। वो अब वहां पर बात क्या आती है, बात यह आती है कम से कम हाईलाइट तो हो गया ना वो कंट्री जहां पर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, तो वही यहाँ पर मुद्दा फोकस है। ठीक है जी। इसके अलावा अगर देखें तो रेजोल्यूशन में क्या लिखा गया है कि एक क्लैरिटी आएगी स्टेट्स के सामने कि हाँ कौन सा कंट्री ऑब्लाइज्ड है, कहाँ के कंट्री, कहाँ के लोगों को ज़्यादा प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट है। तो कम से कम आप आज की जनरेशन, आने वाली जनरेशन पर क्लाइमेट का क्या इम्पैक्ट आएगा उसके बारे में सोच समझ पाओगे। भाई सीधी बात है कि मेन कल्प्रिट कौन है क्लाइमेट चेंज को इस तरीके से बढ़ावा देने में, जिन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सेलरेट कर दिया, तो वो है मेनली आपके ये क्या नाम है इनका, डेवलप्ड कंट्रीज। तो ऐसे में इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी निर्धारित करने में इस एक तरीके से ये रेजोल्यूशन बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकता है। फिर आगे बताया जा रहा है कि ये कोई पहली बार नहीं है कि यूनाइटेड नेशन जैसी फोरम पे इस तरीके से, यूनाइटेड नेशन जो कि नॉन एनवायरमेंटल फोरम है वहाँ पर भी इस तरीके से मुद्दे उठाए गए हैं। ग्लोबल वार्मिंग है ना, ग्लोबल वार्मिंग तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का एजेंडा पिछले पंद्रह सालों से बना हुआ है, दो हज़ार सात से स्टार्ट हो गया था। और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल बहुत बार ट्राई कर चुकी है कि ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये कहीं ना कहीं सिक्योरिटी इशू है और इसको टैकल करने के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को आगे आना चाहिए। अब ग्लोबल वार्मिंग का आपको पता है कि ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन की वजह से होता है, ठीक है, पर यहाँ पर मुद्दा क्या है कि चाइना और इंडिया जैसे जो प्रोग्रेसिव और डेवलपिंग कंट्रीज, अब चाइना को तो क्या डेवलपिंग बोलो, ये तो डेवलप्ड अपने आप में, अब इंडिया जैसी इकोनॉमीज है वो डेवलपिंग है, तो ऐसे में आप देखो कि इनके द्वारा ये कहा जाता है कि अगर आप क्लाइमेट चेंज को सिक्योरिटाइज कर देते हो, मतलब सिक्योरिटी के एस्पेक्ट में देखना शुरू कर दोगे, तो फिर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल कोई भी रेजोल्यूशन पारित करेगी तो वो बाइंडिंग होगा, और बाइंडिंग होगा तो फिर बाद में जो इकोनॉमीज अपने आप को अभी डेवलप करना चाह रही हैं, जो अभी भी स्ट्रगल कर रही हैं, आप उनकी स्ट्रगल को और ज़्यादा मुश्किलों में कन्वर्ट कर दोगे, मतलब एक तरीके से ब्लॉकेड ही लगा दोगे उनकी लाइफ में। तो ऐसे में इन डेवलपिंग कंट्रीज़ के द्वारा ऑब्जेक्शन किया जाता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जब कभी भी ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर इस तरीके से काम करने की बात आती है। तो पॉइंट यहाँ पर ही आता है कि एक तरफ तो डेवलपमेंट है, दूसरी तरफ एनवायरनमेंट है, तो क्या किया जाए। देखो बात ऐसी है, डेवलपमेंट होना ज़रूरी है, नहीं तो हम आगे प्रोग्रेस कैसे करेंगे, या फिर ये कहें कि कैसे हम सस्टेन करेंगे। तो सस्टेनेबिलिटी के लिए भी डेवलपमेंट ज़रूरी है, पर उसके चक्कर में अगर हम एनवायरमेंटल रिसोर्सेज को ख़त्म कर देंगे, ओवर यूज़ कर देंगे, तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो एक तो हो गया ये कि एक बैलेंस होना चाहिए डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट में। दूसरा ये कि जिन कंट्रीज़ ने ऑलरेडी डेवलपमेंट कर लिया, जिनकी वजह से बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होता है, तो उन कंट्रीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा बनती है जब कभी भी क्लाइमेट चेंज की वजह से कहीं पर भी कोई भी डिजास्टर आए। जैसे कि अभी रिसेंट पाकिस्तान में फ्लड्स आई तो पाकिस्तान ही क्यों भुगते, पाकिस्तान ने भी तो आवाज़ उठाई ना ये चीज़ तो कि हाँ भाई कहाँ पर तो पोल्यूशन क्रिएट हो रहा है, हम लोग भुगत रहे हैं यहाँ पे, और हम ऑलरेडी इतना डैमेज्ड कंट्री हैं और ज़्यादा डैमेज हो गए। तो ऐसी परिस्थितियों में किसी भी एक कंट्री पर ये पूरी जिम्मेदारी थोप देना कि हाँ भाई तुम्हारी फ्लड्स है तुम ही तुम्हारी भुगतो, तो बोलो वो चीज़ फिर कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल ग्लोबल आइडिया को कहीं ना कहीं फेल कर देती है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो पाकिस्तान वाला जो पॉइंट है, है ना, इससे क्या क्लियर होता है कि क्लाइमेट इमरजेंसीज में जिस भी कंट्री को सपोर्ट की रिक्वायरमेंट हो सपोर्ट दे, और सपोर्ट की जिम्मेदारी किन पे जाएगी उसको निर्धारित करने में, उसको डिसाइड करने में आईसीजे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट है, उसमें ये मतलब मेंशन किया हुआ है कि भाई यहाँ पर ऐसा कोई भी प्रोविज़न नहीं होगा कि किसी कंट्री का कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हाँ जी वो मतलब पेरिस क्लाइमेट चेंज आपको पता है कि क्योटो प्रोटोकॉल को रिप्लेस करके एनफोर्समेंट में आ गया है 2021 से। तो आप देखोगे कि पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट में भी ये प्रोविज़न नहीं डालने दिया, ये जो आईसीजे का जो अभी रेजोल्यूशन पारित हुआ ना, ऐसा कि हाँ जी कोई भी कंट्री में कोई डिजास्टर आती है तो कॉम्पनसेशन दिया जाएगा, उसमें ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं। क्यों? क्योंकि यू जो अमेरिकन डिप्लोमेट्स हैं ना, यूएस के डिप्लोमेट्स हैं, उन्होंने ये चीज़ नहीं होने दी, क्योंकि उनको पता है कि अगर कहीं पे भी क्लाइमेट चेंज की वजह से इंपैक्ट आएगा तो यूएसए का तो कंट्रीब्यूट सबसे पहले करना पड़ेगा। तो उन्होंने पहले ही बैकफुट पे आ गए कि नहीं जी हम तो बिल्कुल कंट्री नहीं करने वाले हैं। तो ये जो चीज़ है ना, इस चीज़ को अभी यहाँ पर आईसीजे में ये जो रेजोल्यूशन यूएन आईसीजे का जो ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का जो रेजोल्यूशन है, इसमें यूएसए ने सपोर्ट दिया तो है पर बड़ी मुश्किलों से दिया है, क्योंकि यूएस को पता है कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो हमारे ऊपर ही आके पड़नी है जब कभी भी कोई भी क्लाइमेट क्राइसिस कहीं पे आएगा। तो फिर ये बताया जा रहा है कि देखो ज़रूरत तो ये है कि United Nation Framework Convention climate change जो U N F triple C है, इसकी इतनी मीटिंग्स हो चुकी है, COP twenty eight, COP twenty seven, meeting back to back हो रही है, हर साल हो रही है, पर कोई आउटकम निकल रहा है? नो। तो बोले एक तो इसको रिफॉर्म करो, दूसरा एक इक्विटी सेंसिटिव और क्लाइमेट ओरिएंटेड क्लाइमेट एजेंसी बनने की ज़रूरत है। इस U N F triple C को कैसे रिफॉर्म करो? इक्विटी सेंसिटिव, इसका मतलब जिसका जितना किया धरा उतना ही वो भुगते, ठीक है। जिसने कोई क्राइम नहीं किया, जिस कंट्री ने कोई एमिशंस नहीं किया, फिर भी वो भुगत रहा है तो उसको कॉम्पनसेशन मिले। इसके अलावा जस्टिस ओरिएंटेड, अगेन वही चीज़ आ गई। तो कहने का मतलब इम्बैलेंस नहीं होना चाहिए। फिर लास्ट में बोल दिया कि ऐसे इनिशिएटिव्स लेने चाहिए जो कि वेल्दियर मेंबर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी हैंड सेटल कर सके और वेल्दियर नेशंस को भी आगे आना चाहिए कि हाँ भाई जो बाकी जो कंट्रीज हैं उनका सपोर्ट वो कर सके, कोई भी अगर क्लाइमेट की वजह से क्राइसिस आता है तो। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर मेन मेन देखनी थी हमें। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है नॉट नोबल। आर्टिकल को लिखा शाह आलम खान जी ने, ये खुद एम्स दिल्ली में प्रोफेसर हैं, ठीक है, मतलब खुद डॉक्टर हैं। तो इनका ये कहना है कि 21 मार्च को राजस्थान असेंबली ने राइट टू हेल्थ बिल पारित किया और राजस्थान देश का पहला ऐसा स्टेट बन गया जहां पर आउट पेशेंट और इन पेशेंट सर्विसेज जो हैं वो फ्रीली एक्सेस करना अलाउ कर दिया सभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में और सेलेक्टेड प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा एक इवेंट कंसिडर किया जा सकता है अगर हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए। पर दूसरी तरफ अगर देखी जाए तो ज़्यादातर डॉक्टर्स जो अभी आप देख सकते हो जो सड़कों पे उतरे हुए हैं राजस्थान में, वो ये सोच रहे हैं कि ये राइट टू हेल्थ बिल जब से आया है, ये बिल अगर एक्ट में कन्वर्ट हो गया, एनफोर्समेंट में आ गया, रूल रेगुलेशन बन गए, तो बोलो उनके बिजनेस मॉडल पे जो है वो हिट हो जाएगा। कारण कि इमरजेंसी की परिस्थितियों में तो इनकी इनकम बैठती है और उसी इमरजेंसी को आपने फ्री करने की बात कर दी है। फ्री का मतलब यहाँ पर ये नहीं कि एब्सोल्युटली फ्री, फ्री का मतलब यहाँ पर है कि राइट टू हेल्थ बिल के अकॉर्डिंग कि कोई इमरजेंसी केस आए और उस इमरजेंसी केस को अगर ट्रीट करने के लिए किसी प्राइवेट मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में ले जाया गया तो वहाँ पर आपको फर्स्टली ट्रीटमेंट देना होगा बिना कोई प्री पेमेंट की डिमांड के। और जब आपका हो जाए इमरजेंसी का सारा केस खत्म तो उसके बाद में आप रीइंबर्स करवा लोगे। अब रीइंबर्स कौन करेगा? गवर्नमेंट। अब डॉक्टर्स का ये कहना रहता है, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कि इमरजेंसी का मतलब क्या है हमें नहीं पता, डिफाइन तो करो। और दूसरा ये कि रीइंबर्समेंट जो आएगी वो किस तरीके से आएगी वो डिटेल नहीं आई है। इसके लिए गवर्नमेंट की तरफ से ये जवाब है कि जी अभी रूल रेगुलेशन बनेंगे उनमें डिक्लेरेशन हम दे देंगे। पर राइटर यहाँ पर सीधा क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर प्राइवेट हॉस्पिटल्स की जो इनकम है ना, उनका जो बिजनेस मॉडल है उस पर सीधा ये असॉल्ट कंसिडर किया जा रहा है ज़्यादातर डॉक्टर्स के द्वारा कि बोला हमारी इनकम डाउन चली जाएगी। अब यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं कि ये आप देखो कि किस तरीके से हमारे यहाँ पर जो मोरालिटी है वो डिक्लाइन कर रही है। जहाँ पर आप पब्लिक स्फीयर में पॉलिटिकल लाइफ की बात कर लो, पॉलिटिकल इश्यूज, सोशल इश्यूज या प्रोफेशनल इश्यूज, हर जगह पे आप देखो कि कहीं ना कहीं मोरालिटी को तो साइड में डाल दिया गया है कि क्या होना चाहिए, बेस्ट वे आउट क्या हो सकता है, बट यहाँ पर यह देखा जा रहा है कि मुझे कैसे बेनिफिट हो। तो राइटर यहाँ पर मेन चीज़ जो सवाल उठा रहे हैं वो ये कि डॉक्टर्स को यहाँ पर थोड़ा सा समझदारी दिखाने की ज़रूरत है।
अब देखो, सबसे पहले तो हम ये देखें कि ये जो सिनेरियो बन रहा है राजस्थान में डॉक्टर्स की तरफ से, उसके पहले हम राजस्थान में हेल्थ का स्टैंडर्ड या स्टेटस क्या है वो जानते हैं। देखो, 2022 में healthy states and healthy states progressive India करके एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी नीति आयोग, वर्ल्ड बैंक और union ministry of health and family welfare के द्वारा। तीनों ने ज्वाइंट अपनी रिपोर्ट पब्लिश की थी, जिसमें 19 बड़े स्टेट्स में से राजस्थान को 16वां स्थान मिला था हेल्थ में परफॉर्मेंस वाइज देखा जाए तो। अब आप देख लो कि राजस्थान कहाँ स्टैंड करता है। दूसरा, national family health survey round fifth की बात करें, जिसकी रिपोर्ट 2019-21 की है, उसमें यह बताया गया है कि राजस्थान में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट 1000 लाइव बर्थ्स पे 30.3 है। समझ गए? मतलब जब बच्चे पैदा हो गए, 1000 बच्चे पैदा हुए और उनमें से एक साल की उम्र लेने से पहले पहले कितने बच्चों की डेथ हो रही है, तो वो है 30.3। जबकि नियोनेटल मोर्टेलिटी की बात करें, इसका मतलब बच्चा पैदा हुआ और एक महीने की उम्र लेने से पहले पहले डेथ हो, तो उसमें आप देखो कि लगभग 1000 बच्चों पर 20.2। अब आप देख लो हालत क्या हो रही है, इतनी ज़्यादा हाई इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, इतनी हाई नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट, ये अपने आप में शो करती है कि हेल्थ कहाँ स्टैंड करती है हमारे दे-, अ, मतलब राजस्थान की पर्टिकुलरली अगर बात करें। इसके अलावा ये बताया जा रहा है कि न्यूट्रिशनली विमेन और चिल्ड्रन, इनमें एनीमिया की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा जिन स्टेट्स में मिलती है, जिनकी बॉडी में आयरन की कमी है, उनमें से राजस्थान एक आता है। इसके अलावा पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग डॉक्टर्स कितने डिप्लॉयड हैं उनके रेशियो की बात करें तो आप यहाँ पर देखो राजस्थान में 10,000 पॉपुलेशन के ऊपर केवल 5 डॉक्टर्स हैं, जबकि आप जम्मू कश्मीर में जाकर के देखो 10,000 डॉक्टर्स के ऊपर 21 डॉक्टर, अ, 10,000 पॉपुलेशन के ऊपर 21 डॉक्टर्स हैं। तो ये डेटा क्या शो करता है कि सही में राजस्थान इस तरीके के बिल को डिजर्व करता है कि नहीं, कि जहां पर पॉपुलेशन जो है, लोग जो हैं, उनकी एक कहते हैं ना हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से सिक्योरिटी इंश्योर हो सके। अब फिर राइटर जो है वो उठा रहे हैं कि किस तरीके से अभी ये जो, अ, प्रोटेस्ट हो रहा है वो, ये तो हमने राजस्थान का बैकग्राउंड देखा। फिर आगे राइटर बताना चाह रहे हैं कि हम एक ऐसे इरा में जी रहे हैं जहां पर हेल्थ को भी हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की तरह ले जा चुके हैं। अब हम बहुत ये चीज़ क्लियर समझ चुके हैं कि हाँ जी, अब, अ, जो भी प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं उनमें मेडिकल कोर्स बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है, ठीक है, जिसमें लोग करोड़ों रुपए खर्च करके भी करके डॉक्टर बन जाते हैं और फिर उसके बाद में वो करोड़ रुपए पेशेंट से निकालने की कोशिश करते हैं। इस तरीके का आपको भी पता है कि कैसा मैकेनिज्म है। अगर किसी से पूछे कि हाँ भाई अगर पैसा है तो क्या बनना चाहता है, तो वो तो बनना चाहे कि नहीं बनना चाहे, बाकी माता पिता उसको करवा देंगे कि तो डॉक्टर बन अपने, क्योंकि डॉक्टर बनेगा पैसे तो कमाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर नंबर ऑफ डॉक्टर्स पर, पर 10,000 पॉपुलेशन कम है ना, है ना, राजस्थान की नहीं इंडिया की भी जनरली आप बात ले सकते हो, हमारे यहाँ पर मेडिकल ऑफिशियल्स की कमी है, तो इस वजह से पूरा बेनिफिट उठाने की कोशिश की जाती है। अब फिर वो करोड़ों रुपए खर्च करेंगे तो जो डॉक्टरी करने के लिए बच्चा गया है उसके दिमाग में भी ये रहता है कि जब मैंने करोड़ रुपए खर्च करवा दिए माँ बाप के तो फिर करोड़ रुपए कमाऊँ भी। अब करोड़ रुपए कमाने के चक्कर में फिर वो एक्सप्लोइटेशन पे या फिर एक्सप्लोइटेशन भी नहीं तो मनी एक्सट्रैक्शन पे लग जाते हैं। एक तो मनी अर्न करना होता है, एक मनी एक्सट्रैक्ट करना होता है। ये चीज़ अच्छे से समझाई है राइटर ने कि मनी अर्न करना मतलब ये कि जितना आप किसी को ट्रीटमेंट दे रहे हो और उसमें जितना एक्चुअल में आपको पेमेंट लेना चाहिए, that is money earning. पर मनी एक्सट्रैक्शन कब होता है कि जब पेशेंट इमरजेंसी में है और उस टाइम पर आप उसके लिए बिल फाड़ने शुरू कर देते हो कि ये टेस्ट कराओ, वो कराओ, ऐसे कराओ, ऐसे कराओ, इतने में लंबा सारा बिल बन जाता है, वो फिर प्रेशर क्रिएट करता है उस पेशेंट पे। तो ये हो गया मनी एक्सट्रैक्शन। बोले ये जो लक्ष्मण रेखा है ना दोनों के बीच की, ये बड़ी ब्लर है, पता ही नहीं पड़ता कि किस टाइम पर मनी अर्निंग मनी एक्सट्रैक्शन में कन्वर्ट हो गई। पेशेंट जब बिल पे करता है तब पता पड़ता है कि हालत हो गई, पेशेंट या पेशेंट के जो रिश्तेदार हैं वो, तो हालत हो जाती है ख़राब। तो यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो मेन जो ऑब्जेक्शन जो है ना वो आप देख सकते हो प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तरफ से हो रहा है। दूसरा ये बताया जा रहा है कि हमारे देश में जो डिलीवरीज हैं, डिलीवरी मतलब जो आप जानते हो बच्चा पैदा होना, वो अभी 78% जो डिलीवरीज हैं, जो आप कह सकते हो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी जिनको बोलते हैं हॉस्पिटल्स में, उनमें 78% तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में होती है, जो कि पहले गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में हुआ करती थी। तो बोले इस चीज़ को लेकर के कहीं ना कहीं प्राइवेट हॉस्पिटल्स का ये सोचना रहता है कि भाई ये इनकम का सोर्स है, ये ख़त्म हो जाएगा हमारा, ठीक है। दूसरी तरफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने ये कहा है कि हम पूरे देश में प्रोटेस्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर राइटर इस चीज़ को क्लियर करना चाह रहे हैं कि आज के टाइम पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन में जो की ऑफिशियल्स हैं वो सारे के सारे प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स हैं। इस वजह से उन्होंने डिसीजन मेकिंग में भी इसी तरीके से बोल दिया कि हाँ भाई प्राइवेट हॉस्पिटल्स का अगर बेनिफिट नहीं हो रहा है तो चलो ठीक है, रोड पे उतर जाओ अपने तो, और इस हेल्थ केयर सिस्टम को बिल्कुल चौक कर दो, एक तरीके से हॉल्ट पे ला दो, जिससे कि फिर ऑटोमेटिकली सरकार घुटने पे आएगी। तो ये सिनेरियोज क्या शो करते हैं? ये सिनेरियो शो करते हैं कि भाई एक बैलेंस बनना ज़रूरी है, ठीक है। जो डॉक्टर्स के कंसर्न्स हैं वो भी एड्रेस हो, जो मैंने आपको बता दिए कि इमरजेंसी किसको बोला जाएगा और दूसरा रीइंबर्समेंट क्या होगा, तो दोनों चीज़ों के लिए कम से कम पेशेंटली वेट तो करना चाहिए। दूसरी चीज़ राइटर ये बोल रहे हैं कि ये जो बिल डिज़ाइन हुआ है ना, इस बिल में प्रैक्टिशनर से पहले कम अच्छे से डिस्कशन हुआ है। ऐसा नहीं है कि बिना किसी मीटिंग के ये बिल बना दिया, बोले पूरा प्रॉपर स्टेक होल्डर्स के साथ एंगेजमेंट हुई है, फिर उसके बाद में ये बिल तैयार हुआ है, ठीक है, और फिर उसके बाद में ये पा-, पारित किया गया है राजस्थान असेंबली के द्वारा, ठीक है। और फिर राइटर बोलना चाह रहे हैं कि राजस्थान उन स्टेट्स में से एक है जहां पर जो जनरल फिजिशियंस हैं या फिर जो मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं ना, जहां पर सबसे ज़्यादा अटैक होते हैं, असॉल्ट्स होते हैं, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है डिस्ट्रस्ट की। कैसे कि एक डॉक्टर के पास में अगर आप ट्रीटमेंट लेने के लिए जाते हो तो वो डॉक्टर पता नहीं कितने लंबे बिल फाड़ेगा। इससे पेशेंट और पेशेंट के रिश्तेदारों में एक एंजाइटी रहती है कि पता नहीं ये हमारा कितना खून पीने वाले हैं। अब ऐसे में अगर पेशेंट के बिल को पे करने के बावजूद, बिल तैयार हो गया, पे करने के बावजूद अगर पेशेंट को बचा नहीं पाते हैं डॉक्टर, तो फिर उसके बाद में क्या होता है कि जो रिश्तेदार हैं वो हो जाता है नाराज़ और फिर वो अटैक कर देते हैं मेडिकल प्रैक्टिशनर या डॉक्टर्स के ऊपर। तो बोलिए ये डिस्ट्रस्ट को ख़त्म करने का एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी डॉक्टर्स के पास में कि वो पेशेंट फ्रेंडली इस बिल को अपनी तरफ से सपोर्ट देते हैं। ठीक है, फिर राइटर बोल रहे हैं कि मेरे खुद के कुछ दोस्त हैं जो ये बोल रहे हैं कि आ, मनी अर्न करना कोई क्राइम थोड़े ना है। तो राइटर ने फिर यही बोला कि मनी अर्न करना और मनी एक्सट्रैक्ट करना दोनों में थोड़ा सा बारीक सा फर्क है, और वो बारीक सा फर्क कब क्रॉस हो जाता है पता नहीं पड़ता है। तो बोलो उसके लिए ये अपने आप में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर राइटर लास्ट में एक ही बोल रहे हैं चीज़ कि देखो गरीब और हैव नॉट्स जो हैं उनके लिए सपोर्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसका सबसे बढ़िया तरीका है कि सोसाइटी को आप अच्छा बनाओ, सोसाइटी अच्छी होगी तो प्रोफेशंस भी अच्छे हो जाएंगे। इक्वालिटी और जस्टिस इंश्योर करते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए, और इसमें फिजिशियंस जो हैं वो अगर अपनी तरफ से थोड़ी समझदारी दिखाएं और इस बिल को कोऑपरेट करें, हाँ नेगोशिएट करो गवर्नमेंट के साथ में, नेगोशिएशन में ये नहीं हो सकता कि हाँ जी आप अपनी केवल रेट्स अपने हिसाब से मनमानी कर सको। लाइफ प्राइम है, लाइफ अगर सेव हो गई तो उसके बाद में आप अपने आप अर्न करने की कैपेसिटी भी डेवलप कर लोगे। तो ये पॉइंट है। तो अल्टीमेटली जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स का जो बिजनेस मॉडल है उस पर हार्म हो रहा है, इसलिए जो है ये इस तरीके का प्रोटेस्ट हो रहा है। और राइटर जो है वो इसी चीज़ को हाईलाइट करना चाह रहे हैं कि यहाँ पर बोला थोड़ी समझदारी दिखाने की ज़रूरत है। व्यूज़ इनके ये पर्सनल हैं, डॉक्टर खुद जो है ये राइटर जो है वो प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ ऑर्थोपेडिक्स एम्स। ठीक है, डिस्कशन में यही मेन मेन आर्टिकल्स थे, बाकी एक और आर्टिकल है उसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बस इतना ही बताया है कि अगर हम वियना कन्वेंशन की बात करें, हाँ आर्टिकल देखिए डिसरेस्पेक्ट ऑफ बाउंड्रीज, देखो इसमें बताया वियना कन्वेंशन की बात कर लो तो इसमें सीधा ये है कि भाई आप किसी भी दुश्मन देश के भी डिप्लोमेट्स अगर आपके कंट्री में आकर के रह रहे हैं ना तो उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी आपकी है। तो यहाँ पर पॉइंट मेन हाईलाइट हो रहा है कि यूके में जो हमारा कमीशन है, हमारा मिशन है, वहाँ पर हमारे झंडे को हटाया जाता है और यूके की पुलिस जो है, ब्रिटिश पुलिस है, उसकी सिक्योरिटी नहीं कर पा रही है। इसका मतलब वियना कन्वेंशन का वायलेशन। दूसरा, इंडिया और यूके मिलकर के एफटीए की बात करते हैं, एंगेजमेंट की बात कर रहे हैं 2030 में, तो बोलो बायलैटरल इश्यूज पे कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा फिर। तो ऐसे में यूके की स्टैब्लिशमेंट को समझदारी से काम लेना होगा कि जहां पर खालिस्तानी जैसे इश्यूज को उठा करके इंडियन मिशन के ऊपर अटैक किया जाए और इंडिया के खिलाफ में नैरेटिव क्रिएट किया जाए, और पाकिस्तानी ओरिजिन के जो मुस्लिम ग्रुप्स हैं उनके द्वारा जो काम किए जा रहे हैं वहाँ पर, वो उनको रोकने में अगर सरकारें फेल हो रही हैं, ब्रिटेन की सरकार अगर फेल हो रही है, तो इसका मतलब फिर बायलैटरल रिलेशंस में कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। तो ये चीज़ मेन हाईलाइट यहाँ पे की जा रही है, जिम्मेदारी है इनकी वियना कन्वेंशन के अंडर में। ओके, बस यही था पॉइंट, डिस्कशन यही खत्म है। Thank you very much.